हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है iti fitter YouTube channel में। फ्रेंड्स, कल जहां तक क्लास हो गई थी उसी के आगे कंटिन्यू करेंगे। कल हमने हंड्रेड क्वेश्चन कर लिए थे, उसमें से एक क्वेश्चन का मिस्टेक था तो आंसर सही कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी फाइव और यहाँ पर देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 95 में हमसे पूछा गया था कि पुनः तेज करने के लिए डिवाइडर पॉइंट को फिनिश करना है तो उसके लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, तो ऑयल स्टोन का प्रयोग करेंगे। D option right answer. Book में जो आंसर दिया वो ए दिया है तो ये गलत है, मिस्टेक है। तो ऑयल स्टोन का प्रयोग करते हैं डिवाइडर के पॉइंट को तेज करना है, ठीक है, या फिर ग्राइंड करना तो भी हम ऑयल स्टोन का प्रयोग करते हैं। हंड्रेड क्वेश्चन तक कराए थे, लेकिन हमने हंड्रेड क्वेश्चन आपसे पूछा था कि आपको कमेंट में आंसर बताना है। बहुत कुछ ने आंसर दिए थे, जो आंसर गलत था आप लोग ने आंसर दिया है ए ऑप्शन और बी ऑप्शन। क्वेश्चन में पूछा गया था विभिन्न प्रोफाइल को काटने के लिए किस धातु काटने वाली सा का प्रयोग किया जाता है। तो जब पूछा जाए डिफरेंट प्रोफाइल, ठीक है, डिफरेंट प्रोफाइल की मेटल जो है उसको काटने के लिए अगर हमें कटिंग करना है तो वहाँ पर हम कंटूर बैंडसा का प्रयोग करते हैं। राइट आंसर हमारा सी ऑप्शन होगा, ठीक है। जिन ने सी दिया था, वैसे सी किसी ने दिया नहीं था, लेकिन जिनको भी आ रहा है अगर ये क्वेश्चन बहुत अच्छी बात है। अगर यहाँ पे पूछा जाए कि पावर सा, ठीक है, यहाँ पर अगर आपसे पूछा जाए जो पावर सा होते हैं उसमें सामान्यतः पच्चीस एम एम में पूछा जाता है क्वेश्चन कि पावर सा ब्लेड में 25 एम एम में कितने दांते होते हैं, ठीक है। तो सामान्यतः पावर सा ब्लेड में सामान्यतः जो प्रयोग किया जाता है वो चार से चौदह, चार से चौदह एम, चार से चौदह टीथ वाला प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो पावर सा ब्लेड में 25 एम एम में कितने टीथ होते हैं, चार से चौदह होते हैं, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइल वाली सरफेस पर खरोच चिप्स के उत्पादन का क्या कारण है। इंग्लिश में हम पढ़ देते हैं, what is the what is the reason for scratch produced on file surface. जो हम फा, फाइल के द्वारा हम फाइलिंग करते हैं और किसी सरफेस पर स्क्रैच बन जाते हैं, ठीक है, स्क्रैच बन जाते हैं, निशान पड़ जाते हैं, इसका क्या कारण है? इसका कारण ये होता है जो हमारी फाइल होती है उस पर धातु के कण फंस जाते हैं, जिसे हम पिनिंग ऑफ फाइल बोलते हैं। और वही जब पिनिंग ऑफ फाइल जो हमारी फाइल हो जाती है, जब उसमें धातु के कण फंस जाते हैं, उसी फाइल के माध्यम से जब हम फाइलिंग करते हैं तो धातु के मेटल पर स्क्रैच पड़ जाते हैं, इसी को हम बोलते हैं पिनिंग बोलते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा, ये ऑप्शन होगा। अगर हम बात करें क्लास के इस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है तो ये आईटीटी एग्जाम के लिए जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे हैं, आईटीटी एग्जाम के लिए जो आपका सितंबर में एग्जाम होगा, सीआईटीएस एग्जाम की अभी जो प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो आपका एग्जाम अगस्त में हो सकता है, तो उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास है, ठीक है। बाकी अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करें तो भी इस क्लास के लिए अच्छी है, आप देख सकते हो, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ दो हम अगर बात करें, पूछा गया है इस छेनी का क्या नाम है। चीजल आपको फिगर दिया गया है और चीजल संबंधी जितने भी क्वेश्चन बनते हैं इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो ध्यान से कॉपी अ, निकाल लीजिएगा, नोट कर लीजिए जो भी हम आपको पॉइंट बताएंगे। तो यहाँ पर फिगर दिया गया है और आपसे पूछा कौन सी चीजल है, तो ये हमारी वेब चीजल है, ठीक है। वेब चीजल का काम अगर पूछा जाए, वेब चीजल का प्रयोग क्या कहाँ पर करते हैं, तो जब भी हमें चेन ड्रिलिंग करनी होती है, चेन ड्रिलिंग हमें जहाँ पर भी करनी होती है वहाँ पर हम वेब चीजल का प्रयोग करते हैं, मतलब रफ मटेरियल को हटाने के लिए करते हैं। चेन ड्रिलिंग क्या होती है, ऐसे कोई हमारा वर्क पीस है और हम कुछ दूरी पर ड्रिल करते हैं, ठीक है, कुछ कुछ दूरी पर एक लाइन में हम क्या करते हैं, ड्रिल कर देते हैं, ठीक है। तो इसी को हम चेन ड्रिलिंग बोलते हैं और यही पर रफ मटेरियल को हटाने के लिए हम वेब चीजल का प्रयोग करते हैं, जिसे हम बोलते हैं कि चेन ड्रिलिंग में हम वेब चीजल का प्रयोग करते हैं। अगर हम बात करें फ्लैट चीजल, तो फ्लैट चीजल से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखिएगा। फ्लैट चीजल कहाँ पर इसका प्रयोग करते हैं, तो सरिया को काटने के लिए सामान्य कार्य में प्रयोग करते हैं। अगर हम बात करें इसकी कटिंग एज की चौड़ाई कितनी होती है फ्लैट चीजल की, तो सोलह से बत्तीस, नोट कर लीजिएगा, सोलह से बत्तीस, सोलह से बत्तीस हमारी क्या होती है, हमारी फ्लैट चीजल की कटिंग एज की चौड़ाई होती है। अगर आपसे पूछा जाए फ्लैट चीजल की जो हमारी लंबाई होती है वो कितनी होती है, तो ये हमारी सौ से चार सौ एम एम होती है, ठीक है। सौ से चार सौ एम एम हमारी क्या होती है, फ्लैट चीजल की लंबाई होती है, ठीक है। इसीलिए पूछा जाता है कि अगर चीजल की पूछे कि कहाँ तक लंबाई होती है, तो चीजल हमारी चार सौ एम एम तक की पाई जाती है, चीजल हमारी चार सौ एम एम तक की पाई जाती है। और अगर फ्लैट, फ्लैट चीजल की पूछा जाए तो सौ से चार सौ एम एम तक की होती है, ठीक है। अब हमने बात कर लिया फ्लैट चीजल की जो, अ, कटिंग की चौड़ाई होती है वो सोलह से बत्तीस होती है। इसी प्रकार से इसी प्रकार से अन्य चीजल की भी होती है जिसे आपको याद रखना है, ठीक है। ये एम एम में है। इसी प्रकार से क्रॉस, क्रॉस कट चीजल की अगर आपसे पूछा जाए तो क्रॉस कट चीजल की हमारी जो कटिंग एज की जो चौड़ाई होती है वो चार से बारह एम एम होती है, ठीक है। चार से बारह हमारी क्रॉस कट चीजल की कटिंग एज की चौड़ाई होती है। अगर इसका दूसरा नाम पूछा जाए तो इसका दूसरा नाम होता है केप चीजल होता है। अगर आप इसका यूज पूछा जाए कि केप चीजल का यूज कहाँ होता है, तो जहाँ पर हमें कीवे काटना होता है वहाँ पर हम क्रॉस कट चीजल का प्रयोग करते हैं। याद रखिए क्रॉस कट चीजल से क्वेश्चन पूछा जाता है, क्रॉस कट चीजल का प्रयोग जहाँ पे हमें कीवे काटना होता है, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको। अगर यहाँ पे डायमंड पॉइंट चीजल का अगर पूछा जाए कि डायमंड पॉइंट चीजल की कटिंग एज की चौड़ाई कितनी होती है, तो इसकी कटिंग एज की चौड़ाई हमारी छः से सोलह एम एम होती है, ठीक है। छः से सोलह एम एम हमारी डायमंड पॉइंट चीजल के कटिंग एज की चौड़ाई होती है, नोट कर लीजिएगा। अगर पूछा जाए कि डायमंड पॉइंट चीजल का यूज कहाँ पर करते हैं, तो जो हमारे स्क्वायर मटेरियल होते हैं जहाँ पर हमें कोने होते हैं, ठीक है, तो कोई भी हमारा जॉब है उसके अगर हमें कोने बनाने हैं, ठीक है, कोनों पे अगर हमें, अ, अ, ची, ची, अ, चीजल का प्रयोग करना है तो वहाँ पर हम डायमंड पॉइंट चीजल का प्रयोग करते हैं, ठीक है। स्क्वायरिंग मटेरियल की कोने बनाने के लिए, वर्गाकार ग्रूव के कोने बनाने के लिए वहाँ पर हम डायमंड पॉइंट चीजल का प्रयोग करते हैं। अगर पूछा जाए आपसे कि जो चीजल होता है इसका जो हेड होता है कितनी डिग्री पर चैम्फर किया जाता है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दस से बारह डिग्री पर हम चीजल के हेड को चैम्फर करते हैं, दस से बारह डिग्री पर चीजल के हेड को चैम्फर करते हैं।
अगर आपसे पूछा जाए चीजल का जो क्लियरेंस एंगल होता है वो कितना होता है, तो 10 डिग्री चीजल का क्लियरेंस एंगल होता है। अगर रैक एंगल पूछा जाए तो 20 डिग्री होता है चीजल का, अगर रैक एंगल पूछे 20 डिग्री होता है। इसी प्रकार से अगर पॉइंट एंगल पूछे तो पॉइंट एंगल 35 से 70 डिग्री होता है, 35 से 70 डिग्री हमारा पॉइंट एंगल होता है, ठीक है। तो ये सब पॉइंट आपको याद रखने हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, जो हमारी चीजल होती है उसके हम किस भाग को हार्ड और टेम्पर करते हैं, तो चीजल के कटिंग एज के भाग को हम हार्ड और टेम्पर करते हैं। कितने साइज तक करते हैं, तो ये हम 30 से 35 में। ये भी पूछा जाता है कि हम चीजल के कटिंग एज को कितनी लंबाई तक हम हार्ड और टेम्पर करते हैं, तो कटिंग एज के जो पॉइंट होता है यहाँ से यहाँ तक हम 30 से 35 एम, जहाँ तक आएगा 30, यहाँ से हम गिनेंगे, यहाँ से काउंट करेंगे और 30 से 35 एम तक हम चीजल के कटिंग एज को हार्ड और टेम्पर करते हैं, ठीक है। तो ये भी पूछा जाता है कि चीजल के किस भाग को हम हार्ड और टेम्पर करते हैं, वो कटिंग एज को करते हैं। अब हम बात करें कि जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है, what is why slight convexity is given on the face of hammer, क्यों हथौड़ा का, हथौड़े के चेहरे पर थोड़ी उत्तलता दी जाती है। इसका मतलब क्या है, जो हमारा हैमर होता है, है चेहरे का मतलब क्या है, फेस, जो हैमर का फेस होता है उसको हम उभरा हुआ क्यों बनाते हैं, मतलब कि कन्वेक्स इस टाइप से क्यों बनाते हैं, फ्लैट क्यों नहीं बनाते हैं ना। तो यहाँ पर इसका क्या आंसर, इसका इसी प्रकार से आंसर समझ लीजिए। जैसे हमारी चीजल होती है, जो चीजल का कटिंग एज होता है उसको हम इस तरह से बनाते हैं, उभरा हुआ, ठीक है, हाँ, कन्वेक्स बनाते हैं। पूछा नहीं जाता कि चीजल का जो कटिंग एज है वो कन्वेक्स क्यों बनाया जाता है, उसका जो आंसर होता है इसका भी वही आंसर, तो यही यहीं से समझिएगा और आप चार ऑप्शन, चार ऑप्शन देखिएगा और आंसर बताइएगा, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन है to make infective effective striking, to avoid digging on the edge, to allow even load on striking, to prevent damage damage to work surface, ठीक है। तो क्या होगा, हैमर के फेस को हम क्यों कन्वेक्स बनाते हैं, क्यों भरा हुआ बनाते हैं, इसलिए बनाते हैं कि जो किनारे हैं वो क्या है, किनारों को बचाने के लिए, ठीक है। To avoid digging the edge, जैसे चीजल के जो किन, चीजल के जो किनारे हैं कटिंग एज के वो ख़राब ना हो, टूटे ना हो, ठीक है, इसलिए हम वहाँ पे चीजल के जो कटिंग एज है उसको कन्वेक्स बनाते हैं और वह जॉब में धसे भी ना, ठीक है, जॉब में धसे ना, इसलिए भी हम चीजल के कटिंग एज को कन्वेक्स बनाते हैं। इसी प्रकार से हैमर से हम क्या करते हैं, हैमरिंग करते हैं, किसी मेटल को आ, किसी मेटल की लंबाई बढ़ाते हैं, ठोंकते पीटते हैं, तो वहाँ पर भी क्या है कि किनारे हैमर, अगर मान लो हाँ बाई चांस हमारा हैमर किनारे चल जाता है किसी मेटल के किनारे, तो हमारा जो हैमर का फेस किनारा जो है अगर मान लो फ्लैट होगा तो किनारा हो सकता है कि दब दब सकता है मेटल में, इसलिए वहाँ पर हम इसको उभरा हुआ बनाते हैं, तो एवॉइड डिगिंग, ठीक, किनारे की खुदाई बचाने के लिए, ठीक है।
धंसने से बचाने के लिए अगर हम इसको अगर हम कहें तो शुद्ध भाषा में, ठीक है। हैमर का यहाँ पे फिगर दिया गया है और आपसे पूछा गया है कि ये what is the name of the hammer, hammer का यहाँ पे नाम पूछा गया। तो फिगर को देखिए अच्छे से और बताइए क्या होगा। तो ये हमारा कौन सा हैमर है, ये हमारा हैमर है। देखिए यहाँ पर पिन को समझ के बताना होता है, जब भी आप हैमर को देखो तो यहाँ पर पिन क्या है, हैंडल के क्रॉस में है ना, हैंडल के क्रॉस में हमारी क्या है, ये हमारी पिन है। तो यहाँ क्या नाम हो गया, क्रॉस पिन हैमर होगा। यही जो पिन है इसको क्या बोलते हैं, पिन बोलते हैं। यही पिन अगर सीध में होती है, ये जो है ना इस ऐसे होती, तो ये हैंडल के सीध में हो जाती। जब हैंडल के सीध में हमारी पिन होती है तो उसे स्ट्रेट पिन हैमर बोलते हैं, और जब यही क्रॉस में हो जाती है तो इसको हम क्रॉस पिन हैमर बोलते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा, क्रॉस पिन हैमर होगा। हैमर से इंपॉर्टेंट बहुत सारे पॉइंट बताने वाले हैं, तो कॉपी पेन आपने लेके बैठे होंगे तो नोट कर लीजिएगा जो भी जो भी हम यहाँ पे पॉइंट बताने वाले हैं। नंबर वन, अगर पूछा जाए हैमर का जो क्लासिफिकेशन वर्गीकरण कैसे किया जाता है, है ना, कैसे हम अगर मार्केट में जाना है तो किस प्रकार से हम हैमर को लेंगे, तो हमें वहाँ पर देखना होगा हैमर का भार, हैमर का हम भार देखते हैं और हैमर की जो पिन है, तो वर्गीकरण जो हम करते हैं हैमर के भार से करते हैं और पिन से, पिन की आकृति देखकर, ठीक है। तो ये वर्गीकरण क्लासिफिकेशन हम करते हैं भार और पिन से। अगर हम बात करें जो हैमर का, अगर आपसे पूछा जाए कि जो हैमर है इसका हम प्रयोग कहाँ पर करते हैं और कितने प्रकार के होते हैं, तो ये कई प्रकार के हैमर होते हैं। अगर पूछा जाए आपसे मार्किंग हैमर का वजन कितना होता है, ठीक है, marking hammer in the sense मतलब कि जो हमारा पंच होता है, जब हम पंचिंग करते हैं तो उसमें हैमर, ठीक है, हैमर की हैमर से चोट लगाते हैं, तो वही हम मार्किंग हैमर का वजन आपसे पूछे तो मार्किंग हैमर का वजन कितना होता है सोचिए और बताइए। तो मार्किंग हैमर का वजन होता है जीरो पॉइंट तैंतीस किलोग्राम, ठीक है, जीरो पॉइंट तैंतीस किलोग्राम। ग्राम में अगर हम बात करें, अगर हम ग्राम इसको लिखेंगे तो कितना लिखेंगे, 330 ग्राम लिखेंगे। क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, 330 ग्राम हमारा क्या होता है, हमारा मार्किंग हैमर का भार होता है, ठीक है, याद रखिएगा मार्किंग हैमर का भार होता है जीरो तीन सौ तीस ग्राम या फिर पॉइंट तैंतीस किलोग्राम। अगर हम आपसे पूछें कि बताइए पंचिंग हैमर, ये हमने क्या बताया आपको, पंचिंग हैमर बताया या फिर मार्किंग हैमर बताया है ना, दोनों एक ही है क्योंकि हम पंचिंग कर रहे हैं, हैमर के माध्यम से चोट लगा रहे हैं तो वो भी यही होगा, अगर मार्किंग हैमर भी आपसे पूछा जाएगा तो यही होगा, ठीक है। अब अगर आपसे पूछा जाए चीपिंग हैमर, चीपिंग हैमर क्या है, जब हम चीजल के माध्यम से हम चीजलिंग कर रहे हैं, मतलब कि मेटल को रिमूव कर रहे हैं, तो चीपिंग हैमर जैसे चीजल है, चीजल पे चोट लगाए ना, किसी न किसी हैमर से चोट लगाएंगे तो उस हैमर का वजन कितना होता है, उस हैमर का वजन होता है, नोट कर लीजिएगा, पॉइंट सेवन फाइव किलोग्राम होता है। ये किसका वजन होता है, ये हमारा चीपिंग हैमर का वजन होता है, अगर ग्राम में लिखेंगे तो 750 ग्राम होता है, ठीक है। इसी प्रकार से मार्किंग हैमर का हमने बताया 330 ग्राम, मार्किंग हैमर बोल सकते हैं या पंचिंग हैमर बोल सकते हैं, तो ये पॉइंट आपने नोट कर लिया होगा। इसी प्रकार से अगर पूछा जाए ये जो हमारा हैंडल होता है, ये हैमर का जो हैंडल होता है, हैंडल की सामान्यतः लंबाई कितनी होती है, हैंडल की सामान्यतः लंबाई, ठीक है, क्या होगा सोच के बताइए। तो हैमर की जो सामान्यतः लंबाई होती है, ये हैंडल की ये होती है सामान्यतः लंबाई ढाई सौ से ढाई सौ से तीन सौ पच्चीस एम एम होती है। कितनी होती है? ढाई सौ से तीन सौ पच्चीस हमारी सामान्यतः इसकी लंबाई होती है। और बहुत सारे की पॉइंट हैं, अभी इतना ही बता रहे हैं क्योंकि आप भूल ना जाए, बहुत सारे पॉइंट बता देंगे तो आप भूल जाओगे। अब हम इसके यूजेस की बात करते हैं क्योंकि पूछा जाता है क्रॉस पिन हैमर का प्रयोग करते हैं कहाँ पर करते हैं, तो क्रॉस पिन हैमर का प्रयोग कहाँ पर करते हैं, जब हमें किसी मेटल को फैलाना है किसी निश्चित दिशा में, कोई हमारी सीट है उसको निश्चित दिशा में फैलाना है तो वहाँ पर हम क्रॉस पिन हैमर का प्रयोग करेंगे, ठीक है। किसी एक दिशा में अगर हमें मेटल को फैलाना है तो वहाँ पर हम किसका प्रयोग करेंगे, हम वहाँ पर हम क्रॉस पिन हैमर का प्रयोग करेंगे। अगर पूछा जाए बॉल पिन हैमर का प्रयोग कहाँ पर करते हैं, तो बॉल पिन हैमर का प्रयोग रिवेट हेड को, रिवेट का हेड बनाने के लिए, रिवेट का हेड बनाने के लिए या फिर रिवेट का जो हेड है उसको फैलाने के लिए, क्योंकि हम फैलाएंगे तभी हमारा बनेगा। तो इसको ये भी बोल सकते हैं बॉल पिन हैमर से हम इसका प्रयोग मेटल को फैलाने के लिए करते हैं तथा इसका पंच में भी प्रयोग करते हैं। पंच में कैसे, जो हमारा पंच होता है, हाँ, किसी न किसी हैमर का प्रयोग करेंगे पंचिंग करने के लिए, है ना, चोट लगाएंगे हैमर, तो पंच में भी हम बॉल पिन हैमर का प्रयोग करते हैं। और चीजल में भी हम जब चीजल का प्रयोग करते हैं उसमें जब हैमर की चोट लगाते हैं तो वहाँ पर भी हम बॉल पिन हैमर का प्रयोग करते हैं। तो बॉल पिन हैमर का प्रयोग कहाँ कहाँ पर करते हैं, पंच में करते हैं और कहाँ पर करते हैं, चीजल में प्रयोग करते हैं, और कहाँ पर करते हैं, रिवेट का हेड बनाने के लिए करते हैं, ठीक है, क्लियर। ये सब याद रखिएगा, यहीं से क्वेश्चन घुमा फिर आगे पूछता है। स्ट्रेट पिन हैमर की बात करें, स्ट्रेट पिन हैमर का प्रयोग कहाँ पर करते हैं, तो स्ट्रेट पिन हैमर का प्रयोग करते हैं जब हमें 90 डिग्री पर मोटल, मेटल को फैलाना होता है। कोई हमारी सीट है इस टाइप से, तो वहाँ, हाँ, ठीक है, इस टाइप से हमारी कोई सीट है 90 डिग्री पे मुड़ी हुई है, तो यहाँ पर अगर हमें हैमर का प्रयोग करना है, ठीक है, यहाँ पर नाइन कोने पर प्रयोग करना है, तो वहाँ पर हम प्रयोग करते हैं स्ट्रेट पिन हैमर का प्रयोग करते हैं। तो ठीक है, तो कोनों पर हमें जब हैमरिंग करनी होती है स्ट्रेट पिन हैमर का प्रयोग करते हैं। दूसरा पॉइंट ये कि 90 डिग्री पर जब हमें दांत को फैलानी होती है तो वहाँ पर भी हम स्ट्रेट पिन का सॉरी स्ट्रेट पिन हैमर का प्रयोग वहाँ पर करते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना। मैलेट हैमर का प्रयोग करते हैं तो मैलेट हैमर का प्रयोग कहाँ पर करते हैं, सीट मेटल में करते हैं, सीट मेटल में करते हैं सामान्य कार्य के लिए ना। सीट मेटल में मैलेट हैमर का प्रयोग क्यों करते हैं, क्योंकि वहाँ पर हम सीट में हमारा निशान नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। सीट मेटल में अगर हैमर का निशान पड़ जाएगा तो ख़राब हो ख़राब लगेगा, ख़राब हो जाएगा सीट, है ना, इसलिए मैलेट हैमर क्या होता है, हमारा लकड़ी का बना होता है, लकड़ी के बने हैमर को मैलेट हैमर कहते हैं और ये हमारा सॉफ्ट हैमर होता है, इसलिए हम सॉफ्ट हैमर का प्रयोग करते हैं ताकि सीट पर भी कोई प्रकार का निशान हैमर का ना पड़े, ठीक है। ये सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिपिंग करते समय छेनी के अक्ष और जॉब की सतह के बीच का कोण का नाम क्या है? What is the name of the angle. देखिए क्वेश्चन को, what is the name of the angle between the axis of chisel and job surface while chipping. Chipping करते समय छेनी के अक्ष और जॉब की सतह के बीच का कोण क्या होगा? तो यहाँ पे अच्छे से समझिएगा, क्या पे यहाँ पे बात, बात कर रहा है छेनी के अक्ष, इंग्लिश में बोले chisel of axis, axis of chisel. ये हमने एक फिगर बनाया, ध्यान से देखिएगा, ये हमने एक फिगर बनाया, ठीक है। यहाँ पर एक क्या है, चीजल का हमने फिगर बनाया, आपने किताब में देखा होगा इस टाइप से, है ना। देखिए ड्राइंग हमारी सही नहीं है, जिस प्रकार से समझ लीजिएगा। ये क्या है, एक प्रकार की चीजल है और यहाँ पर एक एक्सिस लाइन है। एक्सिस लाइन का मतलब क्या होता है, जो चीजल की, जो चीजल से बीच से जो रेखा जाती है उसको हम चीजल की एक्सिस लाइन बोलते हैं। तो ये हमारी चीजल की क्या हो गई, एक्सिस लाइन हो गई, ठीक है। तो यहाँ से, ठीक, यहाँ से और यहाँ से ये पूछा जा पूछना चाह रहा है, ये क्या हमारा, जिस मेटल की हम कटिंग कर रहे हैं, जिस मेटल की चिपिंग कर रहे हैं, वो हमारी ये मेटल है, ठीक है, ये हमारी क्या, वही मेटल है। तो वही पूछ रहा है कि जॉब की सतह और छेनी का जो एक्सिस है वो उसके बीच में जो एंगल बनता है उसका क्या नाम है। तो ये हमारी, ये हमारा जॉब की सरफेस हो गई, ये हमारी एक्सिस लाइन हो गई, इसके बीच में जो एंगल हमारा बनता है उसको हम बोलते हैं झुकाव एंगल। क्या बोलते हैं, इंक्लिनेशन एंगल बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए, ये हमने फिगर अगर आपसे बना, ये हमने जैसे बना दिया और ये हमारी एक चीजल एक प्रकार से समझ लीजिए, ठीक है। अगर पूछा जाए कि ये, ये कौन सा एंगल है, ये अगर आपसे पूछा है तो ये हमारा रैक एंगल कहलाता है। अगर ये एंगल पूछा जाए ये वाला, तो इसको क्लियरेंस एंगल बोलते हैं। अगर पॉइंट एंगल की बात करें, पॉइंट एंगल हमारा कौन सा होता है, तो ये हमारा पॉइंट एंगल होता है। इसका जो यहाँ से जो, यहाँ से जो हमारा कट, कटिंग एज का टॉप फलक होता है चीजल का, और नीचे का जो, नीचे क्या बोलेंगे हम, ऊपरी को टॉप फलक बोलेंगे, बॉट इसको बोलेंगे बॉटम बोलेंगे, तो ये हमारा पॉइंट एंगल होता है, ठीक, याद हो गया। ये रैक एंगल, ये क्लियरेंस एंगल, ये हमारा पॉइंट एंगल। और झुकाव एंगल की बात करें तो यहाँ से जो हमारी एक्सिस लाइन होती है इसके बीच का, ठीक है, तो ये हमारा क्लियर हो गया ना, एक्सिस लाइन झुकाव एंगल क्या है, ये हमारा, ठीक है। तो अब आप भूलोगे नहीं, राइट आंसर क्या होगा, डी ऑप्शन होगा। क्लियर कर दिया। इससे संबंधित कोई भी क्वेश्चन होगा आपको आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर है, धातु की वह प्रॉपर्टी क्या है जो टूटने से पहले कोई स्थायी विकृति की अनुमति नहीं देती। इंग्लिश में देख लेते हैं, what is the property of metal that permits no permanent distortion before breaking. तो धातु की वो प्रॉपर्टी क्या है जो टूटने से पहले, तो यहाँ पे वर्ड देखिएगा, टूटने से बात कर रहा है, बिफोर ब्रेकिंग मतलब टूटने से पहले, मतलब यहाँ पे एक समझ में आ रहा है कि मेटल हमारा क्या है, यहाँ पे टूटने की बात करिए, और कौन सा हमारा मेटल टूटता है, अगर मेटल में हमारा ब्रिटलनेस का गुण होता है तो वो हमारा टूट जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर, तो हमारा कौन सा मेटल होता है जो टूट जाता है? अगर उसमें भंगुरता को गुण है तो वो हमारा टूट जाता है, अगर उसमें बहुत सारा लोड पड़ जाए अचानक से, तो ये हमारा ब्रिटलनेस होगा। राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 107 में पूछा गया है कि what name name the part marked as X in the depth micrometer. एक डेप्थ माइक्रोमीटर का फिगर दिया गया है और आपसे पूछा गया है कि जो फिगर दिया, ये फिगर वाले क्वेश्चन है आई टी टी जरूर ध्यान दे, जो 110 111 बैच में एग्जाम देने जा रहे हैं। फिगर वाले क्वेश्चन पचास में से पचास में से पच्चीस से तीस क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और अगर आप पूछ लिए गए और आपने पढ़ा नहीं तो आप फेल हो जाएंगे, इसलिए पढ़ के जरूर जाइएगा। तो ये फिगर आपसे पूछा गया, पिछले एग्जाम 2020 में पूछा गया था, 2020 19 सितंबर में पूछा गया था यह अप्रेंटिसशिप के एग्जाम में। तो ये यहाँ पर पूछा गया, तो ये हमारा क्या होगा, चार ऑप्शन है, कैप, लॉक, स्टॉक, थिम्बल। तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं लॉक, ठीक है। तो डेप्थ माइक्रोमीटर का फी, फिगर है और इसको हम क्या बोलते हैं, इसको लॉक बोलते हैं। अगर ये हम बात करें तो ये हमारा स्टॉक बोलते हैं, इसको स्टॉक बोलते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैंड टैप लीड पर चेम्फर किए जाते हैं। क्वेश्चन है why the hand tap are chamfered at the lead. जो हैंड टैप होता है आपको पता है लास्ट में जो थोड़ा सा थ्रेड को चेम्फर कर देते हैं, वो क्यों कर देते हैं, ठीक है। जो टेपर लीड होती है वो टेपर में क्यों होती है, जो लीड होती है वो टेपर में क्यों होती है, वो इसलिए होती है जब हम स्टार्टिंग में हम होल को, जब स्टार्टिंग में हम होल में जब थ्रेड काट रहे होते हैं टैप के माध्यम से, तो होल में वह टैप सीधे जाए, होल में वह टैप सीधे जाए, इसलिए हम क्या कर देते हैं, थोड़ा सा टेपर कर देते हैं, जिसे हम टेपर लीड बोलते हैं, या जो थ्रेड है या फ्लूट है उसको नीचे से चेम्फर कर देते हैं। जैसे पूछा नहीं जाता कि टेप जो टेपर टैप होता है उसमें कितने फ्लूट चेम्फर किए जाते हैं, बॉटिंग टैप में कितने चेम्फर होते हैं, ऐसे पूछा नहीं जाता। वो क्यों किए जाते हैं चेम्फर, ताकि होल में आसानी से वो बैठ सकें। तो अलाइनिंग मतलब क्या होता है, होल में सीधे बैठाने के लिए, ठीक है। स्टार्टिंग में जब कटिंग को पकड़ने के लिए, है ना, सीधा हमारा टैप होल में जाए, इसलिए हम हैंड टैप लीड में चेम्फर देते हैं लास्ट में, ठीक है। तो राइट आंसर क्या होगा हमारा, ए ऑप्शन होगा। आप भूलोगे नहीं और अच्छे से सही करोगे जब भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ड्रिलिंग मशीन का नाम क्या है। एक फिगर दिया गया है और आपसे पूछा गया ड्रिलिंग मशीन का नाम क्या है, तो फिगर देखिएगा और आपको बताना है ड्रिलिंग मशीन का नाम क्या है। तो अच्छे से देखिएगा। तो यहाँ पर ये एक ड्रिलिंग मशीन का फिगर दिया गया है और आपसे पूछा गया ये कौन सी ड्रिलिंग मशीन है। तो ऑप्शन है pillar drilling machine, gang drilling machine, bench drilling machine, radial drilling machine. तो चार ऑप्शन। तो ये हमारी कौन सी ड्रिलिंग मशीन है, देखिए यहाँ पर इसको पहचानते कैसे हैं, यहाँ पर ये देखो, इससे आपको समझ में आ रहा है, इस क्या समझ में आ रहा है कि ये जो हमारा ये इसको बोलते हैं, इसको हम कहाँ पर रखते हैं, ये हम फर्श में रखते हैं। तो जब हम फर्श में इस वाली मशीन को जब रखते हैं तो उसको हम बोलते हैं पिलर ड्रिलिंग मशीन। देखो पिलर ड्रिलिंग मशीन और बेंच ड्रिलिंग मशीन में यही अंतर है। बेंच ड्रिलिंग मशीन को क्या करते हैं हम, बेंच पर स्थित करते हैं, हमारी जो बेंच होती है उस पर हम बेंच ड्रिलिंग मशीन को रखते हैं, ठीक है। जो हमारी पिलर ड्रिलिंग मशीन होती है ये हमारी फर्श में स्थित की जाती है, ठीक है, ये हमारी कहाँ पर फर्श में स्थित की जाती है। अगर हम बात करें जो पिलर ड्रिलिंग मशीन का जो वर्किंग टेबल होता है, ये वर्किंग टेबल, ये पूछा जाता है कि पिलर ड्रिलिंग मशीन का वर्किंग टेबल किसके माध्यम से, किस यंत्रावली के माध्यम से ऊपर नीचे किया जाता है, तो रैक और पिनियन के माध्यम से इस वर्किंग टेबल को हम ऊपर नीचे करते हैं। कुछ मशीनों में होता है, कुछ मशीनों में नहीं होता है ये यंत्रावली, ठीक है। अगर हम बात करें बेंच ड्रिलिंग मशीन में अगर स्पीड की बात करें तो इसमें भी हम एक से अधिक स्पीड प्राप्त कर सकते हैं क्योंकि हमारी इसमें स्टेप कोन पुली लगी होती है। ये हो गया, तो दो पॉइंट हमने बता दिए, ठीक है। अगर हम बात करें पिलर ड्रिलिंग मशीन में कितने साइज तक के ड्रिल पकड़े जा सकते हैं, भाई एक क्षमता होती है हर ड्रिलिंग मशीन की, हम इतने साइज तक के होल कर सकते हैं। तो पिलर ड्रिलिंग मशीन के माध्यम से हम पच्चीस एम एम तक के पच्चीस एम एम तक के साइज के हम ड्रिल को पकड़ सकते हैं, पच्चीस एम एम व्यास तक के हम ड्रिल को होल्ड कर सकते हैं, पकड़ सकते हैं। ड्रिल चक में आप जानते हो किस प्रकार से पकड़ते हैं, तो वो हम पच्चीस एम एम व्यास तक के ड्रिल को पकड़ते हैं पिलर ड्रिलिंग मशीन के माध्यम से। अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे ये हमने बता दिया पिलर ड्रिलिंग मशीन का, ठीक है, पिलर ड्रिलिंग मशीन का हमने पच्चीस बता दिया। अब अगर पूछा जाए बेंच ड्रिलिंग मशीन के, तो बेंच ड्रिलिंग मशीन के माध्यम से हम साढ़े बारह एम एम तक हम साढ़े बारह एम एम तक के व्यास तक के ड्रिल को पकड़ते हैं बेंच ड्रिलिंग मशीन के माध्यम से। अगर आपसे पूछा जाए ड्रिलिंग गैंग ड्रिलिंग मशीन, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गैंग ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग कहाँ पर करते हैं, कितने इसमें स्पिंडल होते हैं, तो गैंग ड्रिलिंग मशीन में दो से आठ स्पिंडल होते हैं। और दो से आठ स्पिंडल का होने का मतलब क्या है कि दो से आठ स्पिंडल में इसमें क्या होती है, सबकी एक अपनी मोटर होती है। क्या होती है इसमें, सबका एक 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 मोटर होती है। तो मतलब अलग अलग, जैसे हमारी मल्टीपल स्पिंड मल्टीपल में क्या होता है, मल्टीपल ड्रिलिंग मशीन में क्या होता है, एक हमारी मोटर होती है, उसी से हमारे सारे स्पिंडल चलते हैं। जबकि गैंग ड्रिलिंग मशीन में क्या होती है, सबकी एक अपनी मोटर होती है। अगर अगर हमें मतलब मतलब कि अगर हमें काउंटर बोरिंग करनी है तो काउंटर बोरिंग करेंगे, अगर हमें ड्रिलिंग करनी है तो ड्रिलिंग करनी है। तो गैंग ड्रिलिंग मशीन का काम कहाँ पर करते हैं, हम मास प्रोडक्शन में क्रमिक संचालन में करते हैं, मतलब लगातार हमें ऑपरेशन करना है। पहले हमने ड्रिलिंग कर लिया, फिर आगे वाले में जैसे हमारे बहुत सारे स्पिंडल लगे होंगे इस टाइप से, ठीक है, इस टाइप से हमारे स्पिंडल लगे हुए हैं, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जैसे इस टाइप से लगे हुए, तो पहले यहाँ से हमने ड्रिलिंग कर लिया, इसमें ड्रिल लगा के, और यहाँ पर हमें काउंटर सिंकिंग कर लिया, सेंटर ड्रिल लगा के, सेंटर ड्रिल सेंटर ड्रिल आप जानते हो उसे काउंटर सिंकिंग करते हैं ना। तो यहाँ अगर हमें बोरिंग करना है तो बोरिंग टूल लगा के कर लेंगे। तो क्या है, मास प्रोडक्शन में हम करते हैं क्रमिक संचालन में, लगातार हमें ऑपरेशन करना होता है, तो वहाँ पर हम गैंग ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग करते हैं। इसके दो से आठ स्पिंडल होते हैं और हर स्पिंडल की एक अपनी एक मोटर होती है, ठीक है। ये तो यहाँ पर आपको याद रखना है।
अगर नेक्स्ट पॉइंट की बात करें हम यहाँ पर रेडियल ड्रिलिंग मशीन का, तो रेडियल ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग हम कहाँ पर करते हैं? तो रेडियल ड्रिलिंग मशीन में कितने साइज तक के हम ड्रिल को पकड़ते हैं? तो रेडियल ड्रिलिंग मशीन से हम 100 एम एम व्यास तक के ड्रिल को पकड़ते हैं। अगर रेडियल ड्रिलिंग मशीन का पूछा जाए साइज हम कहाँ से लेते हैं, तो रेडियल ड्रिलिंग मशीन में एक हमारी आर्म होती है, आपको पता होगा, एक हमारी आर्म होती है जिस पर हमारा एक कैरियर लगा होता है और वो आर्म के आगे पीछे घूमता है। जैसे ये हमारा ये हमारा क्या है, ये आर्म होता है, ठीक है, और ये हमारा क्या होता है, पिलर होता है। तो ये जो हमारा जो हमने फिगर ये बनाया है ना, इसको आर्म बोलते हैं और इसी पर एक कैरियर लगा होता है या हेड बोलते हैं, जिस पर हम ड्रिलिंग वगैरह, टूल वगैरह, स्पिंडल वगैरह हमारा सब लगा होता है। तो ये यहाँ पे, ठीक है, तो ये आर्म से ही, आर्म की लंबाई से ही हम ड्रिलिंग मशीन का साइज लेते हैं। किस ड्रिलिंग मशीन का? रेडियल ड्रिलिंग मशीन का साइज हम आर्म की लंबाई से लेते हैं, ठीक है, क्लियर हो गया। अगर आपसे पूछा जाए कि रेडियल ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग कहाँ पर करते हैं, तो रेडियल ड्रिलिंग मशीन जो सामान्यतः हमारी प्रयोग की जाती है ये बड़े-बड़े वर्कशॉप में करते हैं। कहाँ पर करते हैं? जहाँ बड़े-बड़े वर्कशॉप होते हैं वहाँ पर इसका प्रयोग करते हैं, क्योंकि हमारी भारी मशीन होती है, ठीक है। और यहाँ पे छोटे-छोटे, अगर हमें छोटे जॉब में भी ड्रिलिंग करनी, ड्रिलिंग करनी तो रेडियल ड्रिलिंग मशीन से कर सकते हैं। अगर बड़ी ड्रिल बड़े जॉब में भी अगर हमें ड्रिलिंग करना है तो वहाँ पर भी रेडियल ड्रिलिंग मशीन, मतलब छोटे और बड़े दोनों जॉब में हम ड्रिलिंग कर सकते हैं रेडियल ड्रिलिंग मशीन के माध्यम से, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, इसका प्रयोग कहाँ पर करते हैं? जैसे हमने गैंग ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग बता दिया कि मास प्रोडक्शन में क्रमिक संचालन में करते हैं। इसी प्रकार से रेडियल ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग जो करते हैं हम, अगर हमें शुद्धता में होल करना है, ठीक है, शुद्धता में होल करना है, एक्यूरेसी में होल करना है, तो वहाँ पर हम रेडियल ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। हमें कोई बहुत अच्छे से हमें प्रॉपर होल चाहिए, बिल्कुल नीट एंड क्लीन चाहिए, एक्यूरेसी में चाहिए, तो वहाँ पर हम रेडियल ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the reading of outside micrometer. Outside micrometer का फिगर दिया गया और आपसे पूछा गया है कि इसकी रीडिंग आपको बताना है। जब भी आपसे रीडिंग पूछी जाए तो सबसे पहले देखिए कि कौन सा माइक्रोमीटर है, तो कौन सा माइक्रोमीटर है, ये हमारा ब्रिटिश माइक्रोमीटर है। अब जब ब्रिटिश माइक्रोमीटर है तो उसका हमें पता होना चाहिए कि एक थिम्बल डिवीजन का मान कितना होता है। थिम्बल डिवीजन बराबर लीस्ट काउंट, मतलब लीस्ट काउंट के बराबर ही हमारा एक थिम्बल डिवीजन के खाने का मान होता है। अगर आप, ठीक है, ये याद रख, याद होना चाहिए। और इसके अलावा हमारा मेन डिवीजन कितना होता है ये पता होना चाहिए, और हमारा जो सब डिवीज़न होता है वो हमारा पता होना चाहिए। तो सब डिवीज़न क्या होता है, वही होता है जिसको हम बोलते हैं कि जो हमारा माइक्रोमीटर की जो पिच है वो कितनी है। जैसे अगर हम मीट्रिक माइक्रोमीटर के पूछें कि मीट्रिक माइक्रोमीटर की पिच कितनी होती है, पिच या लीड कितनी होती है, जीरो पॉइंट फाइव एम एम आप बताते हो। इसी प्रकार से ब्रिटिश माइक्रोमीटर का यहाँ पे पूछा गया तो ब्रिटिश माइक्रोमीटर का हम बताएंगे तो ब्रिटिश माइक्रोमीटर पिच कितनी होती है, एक बटे चालीस होती है, अगर दशमलव में लिखेंगे तो पॉइंट जीरो टू फाइव होती है, ठीक है, point zero two five M M, ठीक है, सॉरी इंच है ना, तो इंच हम बताएंगे। तो ये हो गया, तो ये आपको याद होना चाहिए, इसी से हम इसको हल करेंगे। तो यहाँ पर रीडिंग को अच्छे से समझना है, पैनिक नहीं होना है। तो जब भी फिगर दिया गया तो यहाँ पर ऑप्शन देख लीजिए कि ऑप्शन किस प्रकार से दिया गया। पॉइंट थ्री करके दिया, मतलब हमारा पॉइंट थ्री करके आंसर आएगा। और यहाँ पे जो एक इंच ये यहाँ पर हमारा कहीं यहाँ पर होगा, क्योंकि जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात ये एक इंच के पहले के डिजिट के नंबर है, ठीक है। अब आंसर पे आते हैं, कैसे निकालते हैं आसानी से समझेंगे, बिल्कुल दिक्कत नहीं, परेशान नहीं होना, अच्छे से समझाएंगे इसको अगर आपको रीडिंग निकालना नहीं आता है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे कि कहाँ तक ये आया हुआ है, ये नंबर हमारा कहाँ तक आया हुआ, तीन तक आया है, यहाँ तक आया हुआ, यहाँ तक खुला हुआ है, तो पॉइंट थ्री लिख लेंगे। तो हमारा मेन डिवीज़न कितना हो जाएगा, मेन डिवीज़न नहीं, मेन डिवीज़न यहाँ पे लिख लिखते हैं एम एम एस डी है ना, मेन डिवीज़न ये तो लिखते हैं एम एस डी, पॉइंट थ्री लिख दिया, ठीक है, ध्यान से समझना, पॉइंट थ्री लिख दिया। इसी प्रकार से यहाँ पर कितने खाने खुले हुए हैं देखिएगा, एक खाना यहाँ पर ये खुला हुआ है, ध्यान से देखिए, एक खाना ये खुला हुआ और एक खाना ये खुला हुआ, दोनों खाने क्या हैं बराबर खुले हुए हैं, इसलिए हम दोनों खानों को कहाँ पे काउंट करेंगे। और जैसा कि हमने बताया कि एक खाने का मान, एक खाना के मान मतलब एक सब डिवीज़न का मान है ना, ये क्या है हमारी सब डिवीज़न ही तो है नीचे जो है, या ये क्या हमारी एक पीछे तो है, एक जो गैप है इसको हम क्या बोलेंगे, जो हम जब माइक्रोमीटर को हम घुमाएंगे एक पूरा चक्कर तो कितना बढ़ेगा, पॉइंट जीरो टू फाइव बढ़ेगा, उसकी तो हम पिच बोलते हैं। तो इस एक खाने का मान कितना होता है, पॉइंट जीरो टू फाइव होता है, ठीक है, ठीक है। एक खाना और खुला हुआ है तो हम एक खाना और लेंगे, ठीक है, तो मतलब एक खाना और जोड़ेंगे, है ना, तो point zero two five point zero two five जोड़ दिया, कितना हो गया, ये हो गया पॉइंट, ये पॉइंट जीरो पचास हो गया, ठीक है, कितना हो गया, पॉइंट जीरो फाइव हो गया, इसको ऐसे लिख सकते हैं पॉइंट जीरो पचास हो गया। तो दो खाने में यहाँ पर काउंट करेंगे, तो सब डिवीज़न हमारा कितना है फ्रेंड्स, सब डिवीज़न हमने यहाँ पर लिख लिया, सब डिवीज़न हमारा है यहाँ पर पॉइंट जीरो फाइव हो गया, ठीक है, पॉइंट जीरो फाइव हो गया, ये हो गया। क्यों हम कि ये हमने पॉइंट जीरो फाइव क्यों लिखा, क्योंकि हमारे दो खाने यहाँ पर लेंगे ना, पॉइंट थ्री के बाद क्या है हमारे दो खाने हैं, ठीक है, तो पॉइंट जीरो फाइव ये वाले, ये दो खाने इसको हमने जोड़ लिया। अब यहाँ पे जो थिम्बल डिवीजन, अब नेक्स्ट, अब हम सब डिवीजन हमने निकाल लिया, अब हम निकालेंगे थिम्बल डिवीजन कितना है, तो टी एस डी लिख लेते हैं, थिम्बल डिवीजन लिख लेते हैं कितना होगा, है ना। तो थिम्बल डिवीजन ये क्या है, थिम्बल डिवीजन कैसे निकालते हैं, ये हमारा कन, ये हमारा सात है, ये हमारा नौ है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, नौ हमारी किस लाइन से मैचेज कर रही है, यही तो हम देखते हैं कि जो हमारी डेटम लाइन है ये हमारी किस लाइन के सामने है, तो ये नौवें नंबर के सामने है। और हमने बताया कि जो थिम्बल डिवीज़न होता है उसके एक खाने का मान कितना होता है, एक खाने का मान होता है पॉइंट जीरो जीरो वन, इंच। ये क्या होता है, एक खाने का मान वही होता है जो हमारी लिस्ट काउंट होती है। अब ये नौवें खाने से मैच कर रहा है। आपको पता है जब हम थंबल थिम्बल डिवीजन निकालते हैं तो जो हमारी डेटम लाइन, जो भी हमारी लाइन मैच करती है उसी में हम लिस्ट काउंट का गुणा करते हैं। मतलब कि ये हमारा नवा खाना मैच कर रहा है तो हम किस में गुणा करते हैं, लिस्ट काउंट से गुणा करते हैं। तो लिस्ट काउंट से हम नौ का गुणा किसमें करेंगे, पॉइंट जीरो जीरो वन में करेंगे, ठीक है। तो लिस्ट काउंट में गुणा करते थे, कर दिया हमने पॉइंट जीरो जीरो नाइन। तो क्या आंसर हमारा आया, पॉइंट, इसको हम जोड़ देते हैं पूरा तो पॉइंट थ्री फाइव नाइन आया आंसर। तो point three five nine answer देखो ऑप्शन में दिया हुआ, तीन सौ उनसठ है ऑप्शन में, ये देखो है। तो निकालिए ना, बहुत अच्छे से समझाया, आ गया होगा समझ में। पहले हमने पॉइंट थ्री देख लिया, हमारा पॉइंट थ्री खुला हुआ है। इसके बाद हमारे दो खाने खुले हुए, दो खाने, एक खाने का मान पॉइंट जीरो टू फाइव है, तो दोनों खाने को जोड़ेंगे तो पॉइंट फाइव जीरो फाइव हो जाएगा, है ना। यहाँ पर लिख लेते हैं तो पॉइंट थ्री हो गया। इसके बाद हमने दो खाने जोड़े तो पॉइंट जीरो फाइव हो गया, है ना। पॉइंट पच्चीस, पॉइंट पॉइंट जीरो पच्चीस, पॉइंट जीरो पच्चीस जोड़ेंगे तो पॉइंट जीरो पचास हो गया। थिम्बल डिवीजन कौन सी लाइन मैच कर रही है, नौवीं लाइन मैच कर रही है, तो जो लाइन मैच करती है उसको लिस्ट काउंट से गुणा करते हैं तो पॉइंट जीरो जीरो नौ हो गया। तो आंसर आ गया थ्री फाइव, ये हमारा थ्री हो गया, ये फाइव हो गया, नाइन हो गया, तो point three five nine answer आ गया। आ गया ना समझ में, ऐसे निकालते हैं तो कोई भी रीडिंग आ जाएगी, आप आसानी से निकालोगे। तो आज की क्लास में इतना ही। कैसे लगा आपको वीडियो, तो वीडियो अगर जैसा भी आपको लगा हो तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, फीडबैक जरूर दीजिएगा, ठीक है। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा, आपने वीडियो को लाइक भी कर दिया होगा और इस मेहनत के लिए अच्छा सा कमेंट भी आपने कर दिया होगा, ठीक है। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। क्लास की बात करें तो डेली आपको क्लास नाइट में मिलती है, किसी कारणवश अगर क्लास नहीं होती है तो आपको कहीं ना कहीं यूट्यूब या टेलीग्राम में आपको अपडेट किया जाएगा, तो इसलिए व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन जरूर ज्वाइन करके रखिएगा। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप की दे दिया है, जहां पर इस क्लास की कंटिन्यू जो क्लास होती है उसकी लिंक वहां पर प्रोवाइड कराई जाती है। अगर आपको क्लास फिर भी नहीं मिलती तो आप बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, आपको क्लास मिल जाएगी। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पे, number one I T fighter Telegram join कर लीजिएगा। Okay friends, bye bye, take care.